बाहर बारिश हो रही हो या फिर ठंड का मौसम हो या फिर छोटी छोटी भूख लग रही हो, तो ऐसे में गरम गरम सूप मिल जाए तो मजा आ जाता है। एक तो इससे पेट भर जाता है, दूसरा ठंड के मौसम में गर्मी का एहसास होता है। ऐसा नहीं है कि सूप केवल स्वाद के लिए पिया जाता है, बल्कि इससे हमारी बॉडी को भी काफी आराम मिलता है। लेकिन बहुत से लोगों को इस बारे में कोई जानकारी नहीं होती है कि सूप पीने से हमारी बॉडी को क्या-क्या फायदे मिलते हैं। अगर आप भी इस बारे में नहीं जानते तो कोई बात नहीं, इस वीडियो को पूरा देखें और जानें कि आखिर सूप पीने के कितने सारे फायदे होते हैं। नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel kidney treatment without dialysis में, जहां हम आपको किडनी से जुड़ी कई जरूरी जानकारियां देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और जानते हैं कि आखिर सूप पीने से हमें और हमारी किडनी को कितने सारे फायदे मिलते हैं। तो सूप पीने का पहला फायदा यह है कि इससे हमारा पाचन तंत्र स्ट्रांग रहता है। अगर आपको खाना ठीक से नहीं पच रहा तो पेट में दर्द रहता है या फिर गैस या फिर कब्ज की समस्या हो जाती है। तो इससे बचने के लिए सूप पीना आपके लिए काफी फायदेमंद माना जाता है। सूप पीने से आपका कमजोर पाचन आराम से काम कर पाता है और दूसरा बाकी पेट से जुड़ी समस्याएं नहीं होती। इतना ही नहीं, इससे आपकी किडनी भी स्वस्थ रहती है। अब आप पूछेंगे वो कैसे? तो वो ऐसे, जब कोई व्यक्ति लगातार लंबे समय से पेट की समस्या से जूझ रहा होता है तो उसके लिवर और उसकी किडनी पर असर पड़ सकता है, जिससे किडनी के फिल्टर डैमेज होने लगते हैं। तो अपनी किडनी के लिए अपने पाचन तंत्र को स्ट्रांग रखना बहुत जरूरी है। तो चलिए अब जानते हैं सूप पीने से ब्लड सर्कुलेशन कैसे दुरुस्त रहता है। हाँ जी, सूप पीने से केवल वजन ही कम नहीं होता, बल्कि इससे ब्लड सर्कुलेशन भी ठीक रहता है। तो चलिए जानते हैं कैसे। दरअसल जो भी हम सूप बनाते हैं वो सब्जियों का बनता है और सब्जियों में अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट के गुण पाए जाते हैं और खासकर हरी और लाल सब्जियों में सबसे ज्यादा होते हैं। आपको बता दें, एंटीऑक्सीडेंट में एंटी इंफ्लेमेटरी और डिटॉक्सिफाइंग के गुण पाए जाते हैं, जो कि ब्लड सर्कुलेशन को ठीक रखते हैं। साथ ही ब्लड में जमे हुए टॉक्सिन सब्सटेंस को बाहर निकालने का काम करते हैं। अगर कोई व्यक्ति टमाटर का सूप पीता है तो इससे उनका ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है। साथ ही टमाटर में मिलने वाले लाइकोपीन से आप कैंसर जैसी गंभीर समस्या से दूर रहते हैं। अब ये तो हम सभी जानते हैं कि अगर ब्लड में टॉक्सिन लेवल ज्यादा हो जाए तो इससे हाई ब्लड प्रेशर की समस्या होने लगती है और फिर किडनी के नेफ्रॉन्स पर बुरा असर पड़ने लगता है और वो डैमेज होने लगती है।
तो देखा आपने soup हमारी बॉडी के लिए कितना फायदेमंद है। चलिए अब आखिर में जानते हैं कि soup पीने से हमारा दिल कैसे फिट रहता है। ऐसे बहुत ही कम लोग होते हैं जिन्हें इस बारे में जानकारी होती है कि soup पीने से हमारा दिल स्ट्रांग रहता है। आपको बता दें, soup में उच्च मात्रा में विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट तत्व और बाकी के पोषक तत्व मौजूद होते हैं, जिससे कोरोनरी आर्टरीज को सुरक्षा मिलती है। आपको बता दें, कोरोनरी आर्टरीज हमारे दिल की मांसपेशीय रक्त की आपूर्ति करते हैं, जिससे ब्लड ठीक से काम कर पाता है। अगर कोरोनरी आर्टरीज मजबूत ना हो तो इससे दिल तक ठीक से ब्लड नहीं जा पाता और फिर इससे हार्ट स्ट्रोक का खतरा बना रहता है। तो अगली बार बाबू ने खाना खाया या नहीं ये भले ही मत पूछना, लेकिन ये जरूर पूछना कि बाबू ने soup पिया या नहीं, क्योंकि बाबू को बाबू के दिल में ही रहना है। तो अब तक अगर आपने कभी soup नहीं पिया है तो आज से पीना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इससे केवल टेस्ट चेंज नहीं होता बल्कि इससे किडनी भी फिट रहती है। वैसे ये तो पक्का है कि बहुत से लोगों के मन में यह जरूर आ रहा होगा कि अब soup पीने से किडनी स्वस्थ कैसे रहती है। तो क्या जिन लोगों की किडनी खराब है वह भी soup पी सकते हैं या नहीं? वैसे ये सवाल तो बनता ही है, तो चलो इस सवाल का जवाब भी दे देते हैं। तो हाँ, किडनी रोगी भी soup पी सकते हैं, लेकिन सभी किडनी के मरीज soup नहीं पी सकते। जो किडनी के मरीज ठंडे इलाकों में रहते हैं, यानी कि जो लोग पहाड़ों पर रहते हैं, केवल वही soup पी सकते हैं। उसके अलावा कोई भी किडनी का मरीज soup नहीं पी सकता। अब सवाल यह आता है कि किडनी के मरीज कौन-कौन सा soup ले सकते हैं और कितना। तो किडनी रोगी केवल उन्हीं सब्जियों का soup ले सकते हैं जो कि उन्हें लेने की सलाह दी जाती है। बाकी आपको soup कितनी मात्रा में लेना है यह केवल आपकी रिपोर्ट्स के बाद बताया जा सकता है। तो अब अगर आप ठंडी वादियों में रहते हैं और soup पीना चाहते हैं तो हमें अपनी रिपोर्ट्स नीचे डिस्क्रिप्शन एरिया में मौजूद गूगल फॉर्म के जरिए अपनी रिपोर्ट्स को भेज सकते हैं। हम आपको जल्द से जल्द इस बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद आपको हमारे द्वारा दी जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।